नमस्कार मैं मंदीप हूँ और मैं एक पत्रकार हूँ पेशे से और मैं कल सिंगू मोर्चे पर जो किसान मजदूर संगर्स कमेटी है उसके स्टेज पर था जब दंगाईयों ने स्टेज के उपर हमला किया और उस टाइम पे मैंने जो देखा वो मैं आपके आगे बताना जा रहा हूँ असल में 50-60 लोगों का एक ग्रूप आता है जो तिरंगया लेकर आता है और वो किसानों के उपर किसानों को पहले गालियां देने लग जाता है और कहता है कि उठकर यहां से भागो तुम्हें सबक सिखाते हैं और फिर पत्राव करने लग जाता है और पुलिस वो डिप्लोई कर रखी दिली पुलिस थी तो दिली पुलिस पिछे से उनको बैकप दे रही है और वो आगे से पत्थराव कर रहे हैं और लगातार तरंगा उन्होंने आथों में पकड़ा हुआ है कभी तरंग और एक पेट्रोल बंग भी वो फैकते हैं जो कि उनके पास है किसा अंकल प्रेस कॉंफरेंस में भी दिखाया किसानों के उपर पैट्रोल बंग फैकते हैं उनकी रजाईयां गदे जलाने की कोशिश करते हैं तो यह सब हो रहा था तो अभी जिन लोगों ने वह हमला किया है वो लोग उन लोगों की जो आइडेंटिटी है वो भी सामने आ ग हाँ कुछ हो और रिपोर्ट बेर्च बिसकी उसके उलट कर रहे हैं और बहुत सारे जो आपर पत्रकार जिनको हम जानते जो अच्छे पत्रकार हैं वो भी उलट्रिपोर्ट तो अभी बेसिकली जो यह हमला किया था उसमें जो फोटोएं आ रही हैं और जो मैंने रात बर देखा कि कौन लोग थे उन लोग जो पहले आए आतों में तरंगे लेकर किसानों को गालियां दे रहे थे और उनके पर पत्राव किया उसकी मैं कुछ फोटोज आपको दिखा देता हूं और फिर मैं आपको टाहँ को यह एक हैं परदीफ खत्री ठोलेदार आपने आपको लिखते हैं एं फेस्बुक पे यह और आपने आपको भाजपा का जिला कनवीनर बताते हैंैं अपने आपको यह मनोश्तिवारी के साथ दिख रहे हैं इसे ही इनकी फेस्बुक वी मैं आपको चेक करवाँगा पूरी फेस्बूक की ये देखे ये कल दंगायों में थे ये अप सकल मैच कर लीजी ये ये जो इंसान है ये कल दंगे में खड़ा है और ये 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 देखिए ये यही इंसान है अब इसकी प्रोफाइल मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस आदमी की इसकी फेस्बुक प्रोफाइल मैंने खोल रखी है फेस्बुक पे आप देखेंगे तो एक अंकित सर्मा नाम के इंसान ने कल गए हुए की इसकी वीडियो भी वीडियो दे रहा है देखिए तो ये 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 देख लीजिये कि ये खहरा है कि कौन इनका साथ देगा ये इसकी आप प्रोफाइल चेक करेंगे तो इसके इसकी प्रोफाइल पे खूब दिख जाएगा कि ये कौन सी परदीब खत्री ठोलेदार और ये बीजे पी का गंतनतर दिवस की बधाई दे रहा है तो ये जो बिजेपी के जो और नेता हैं संदीप सेराउत उनके साथ हैं तो ये बेसिकली बिजेपी का आदमी है परदीप खत्री थोड़ेदार ये कल वहां पर किसानों के उपर पत्थराव कर रहा था दूसरा नाम दूसरा है जो ये और ये मंदबास बावाना से है इनकी पत्नी ये भी बिजेपी में है मिच्छा के साथ इसकी फोटो है इसकी मैं और फोटो भी दिखांगा जिसमें ये दंगाईयों के साथ खड़ा है और पत्राव कर रहा है किसानों के उपर इसकी पत्नी पारशद है बिजेपी से तो इस उसके यह जो फोटो है यह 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 खड़ा और यह देखिए यह मिच्शा के साथ यह दोनों कि लोगों ने निकालके और यह मंडला देक्स है आपको मैं बताँ भी देखिंगी का इसकी किसानों ने फोटो निकाल के चलाई भी है और जो ये अमन डबास है जिसके हम बात कर रहे हैं ये भी कल पत्राव कर रहा था मैंने खुद अपनी आखों से इसको देखा है पत्राव करते हुए और ये जैसे चुकि मैं इन गाउं से जुड़ा हुआ हूँ तो दिली था कि यूथ को जो किसान यूथ है उनको पता चल गया था कि उनके ट्रेक्टर पर पेट्रोल बम मारेंगे बीजेपी वाले बवाना किसे निकलेंगे और उसमें इस अमन्डबास ने त्यारी कर रखी थी पूरी और दिली पुलिस इनका साथ दे रही थी ऐसा ऐसा मुझे बहुत सारे बवाना के लोगों ने भी बताया उनकी वीडियो में आपको जारी करूँआ जो बवाना के लोग बता रहे हैं वह वीडियो भी मैं जारी करूँआ आपके आगे अब दूसरा मैं यह फोटो दिखा देता हूं जो मैंने प्रोफाइल फोटो भी लगाया है यह स सर्दार को कूट रहे हैं यह असल में यह वोलेंटियर था इसको खीच के सिर्गिस के इसके its के में दलवार थी जो एंसे चो है तलवार नी सोगकिकलि क्या जो यह सा फ़िए शिक्यीक आम्रिव पिट्गर वाला जिसके आत में चोट लगती है और इसको खीच के दंगाईयों को दे रहा है दंगाई इसको पीट रहे हैं इस लड़के और पुलिस वाले बहुत जादा इसके उपर लट बरसा रहे हैं वो वीडियो देख नहीं सकते हैं तो पुलिस आप ही आप देख रहे ह यह गुंडे आए और देखिए यह जो पुलिस है यह मुखदर्सक बनके देख रही है बिल्कुल कोई वो निगर इनको पत्राव करने देए एक बार भी इन्होंने पुलिस ने रोका भी नहीं जबकि स्टेज से सवरण पंदेर और दूसरे किसाने करें कि आप इनको रोकिए यह आसा माजिक तत्त Door है और जो दैनिक जागरने रिपोर्ट किया है यह देखे फोटो शॉप करका है बिल्कुल में पुलिस फोटो शोप करके कोई पूलिस यह लगा टिया यह तो बेसिकली और देखे क्या लिखा पानियां और किसान भड़े प्लिस पर तरवार से अमला जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ है मैं बिल्कुल आखों से देख रहा था चलो ठीक है भई दैनिक जागरण के अपनी पोल सी है रिपोर्ट करने की चीजों की पर यह वा अब मैं उस सरदार की वीडियो दिखाता हूं ज यह देखे अब यह सरदार जो थे उनको लेके आएंगे देखे बालों से खीच कर लेकर आ रहे हैं और गालिया चैनल है इसकी कमेंटरी तो मतलब हद है यह कह रहा है देखिए खालिस्तानियों ने हमला कर दिया यह कर दिया पुलिस पकड़ के लेकर आ रही है बालों से खीचते हुए और इसको पीट रही है और लोकल जो बन के आए हैं सो कोल्ड जो बीजेपी के जो लोग हैं वो भी इसको मारें और पुलिसों को रोक नहीं रही है तो और इसको बिलकुल आगे यह देखिए यह देखिए लोकल आपको दिख जाएंगे देखिए यह लोकल यह देखिए यह लोकल इसको मार रहे हैं पुरा यह देखिए कितरी जवड रहा है यह देखिए यह देखिए इस लड़के को बुरी तरीके से गसीटती है और जो पुलिस इस बीच आसुगैस के गोले छोड़ती है और लाठी चार्ज करती है बैंकर किसानों के उपर मतलब मैं आखों से देख रहा हूं कि पुलिस धंगाईयों को कुछ नहीं कह रही है लेकिन किसानों के उपर लाठी चार्ज कर रही है उनको आसुगैस चोड रही है और जो यह बीजेपी के जो लोग हैं यह गालियां दे रहे हैं किसानों को और तिरंगे से भी महिलाओं के पर इसे उनके दंडा होता नौस से मार रहें तिरंगे का अफ़वान वह खुद कर रहे थे मैंने खुद देखा है और महिलाओं के जो तेंट था मेरा जाईयों को जला के इन्होंने फेका आप सोचके देखे कि महिलाओं के टेंट को इन्होंने जलाने की कोशिस की है जो ब ज्यादा लेकिन ये सवाल बनते हैं पुलिस की भूमी का के उपर और अभी तक पुलिस ने उस लड़के का बताया नहीं है कि लड़का कहां पर है इसकी मैंने प्रोफाइल फोटो भी लगाई है और मैं आज 24 गंटे तक हम बाट देखेंगे की रिपोर्टर दोस्त की साथी क क्या करें उसके बाद अगर पुलिस नहीं बताती है कि यह कहां पर है और इसको पेश नहीं करती है तो फिर हम एबियस कोर्पस मुग करेंगे और सुप्रीम कोल्ट में जाएंगे पत्रकार लोग इकठा होके जाएंगे क्योंकि हमने अपने आखों से देखा है पत्रकार है इसका मतलब यह नहीं है कि हमारी कोई सामाजिक दाइत्यों नहीं है हमारा भी दाइत्यों है कि अगर किसी लड़के के उपर ब्रुटैल्टी हो रही है और हमाखों से देख रहे हैं तो हम फिर उसके उपर एक्शन ले हम एबियस कोर्पस मुग करेंगे सुप्रीम कोल्ट म करेंगे और पूछेंगे कि वो लड़का कहा है कि सालत में है और उसके साथ इतना बुरा बरताव क्यों हुआ तो यह सारे यह सारी चीजें जरूरी हैं से विल सोसाइटी के जो लोग हैं उनसे भी हम बात कर रहे हैं तो बेसिकली आप आपको यह समझना है कि मतलब यह वे रूट यह चले जाते बवाणा की तरफ तो वुष्णानों के ट्रेक्टरों पे पेटरोल बं वारने की पूरी तयारी थी खुद बवाणा के लोगों ने मिरी को रिपोर्टे दी हैं और उनकी वीडियो भी मेरे पास बवाणा के लोग हो की जिन्होंने मिरे को बताया ह कि ये 26 जनवरी को ट्रेक्टरों पे पेट्रोल बम मारते और वो असल में बवाना के लोगों ने जो आंदोलित किसान है उनको भी बताया कि भाई दिल्ली पुलिस के बताएवे रूट पे मताना वहाँ पर पेट्रोल बम लेके चत्तों पे बीजेपी के लोग खड़े हैं तो आप इसलिए रिंग रोड की किसान बार-बार डिमांड करे थे और रिंग रोड पे जाना चाहते थे तो यह एक एक कंक्रीट सी चीज है जो मैं जो मैं लगातार देख रहा हूं आपके साथ शेयर कर रहा हूं और कल किसान जिन किसानों के मतलब सर पूटे हैं आज टूटे पचास के चोटी मोटी इंजिरीज हैं जो मैं अभी तक गिन पाया हूं किसानों के तो और मैं किसी जो मेरा लाइफ देख रहे हैं ऐसे कोई हुमन राइट के उपर कोई साथी कोई काम करने वाले हैं हुमन राइट से या फिर कोई मास्टर्स वगरा कर रहा है कोई प्लीज जाके इनका डोकुमेंटेशन कर दे कि किन किसानों को क्या क्या चूटा है डोकुमेंटेशन करना क्योंकि मैं तो रिपोर्ट कर रहा हूं और साथ में हम और दूसरे चीजों को भी देख रहे हैं तो वह डोकुमेंटेशन नहीं कर पा रहे हैं डोकुमेंटेशन को कोई वकील साथी या फिर हुपन राइट का इस आध है तो पली जा गया है और शिंगु जो दिली में हैं जो निया फिर हुपन राइट के साथ हैगे हुँ और ने इस दोक्वेंन्टेशन करें भस आपका काम क्या है किसान को बात चोट लगिए उनकी चोट उनके फोटो और उनके कहां क्या कैसे हुआ वो सारा डोकुमेंट कर लें एक बार ये जरूरी है ताकि कल को अगर हम इस ब्रूट्वालिटी के खिलाफ मूव करते हैं और साथ में जो साथ थी जिसको पुलिस लेके गई है बुरी तरीके से जिसको मारा है गसीट गसीट तक टाइम देना चाहिए 24 गंटे तीन वजए तक हो जाएंगे दिल्ली पुलिस क्या क्या बताती है कहां है और अभी मैं अलिपूर जो इससे भी कॉंटेक्टर नहीं कोशिश कर रहा हूं मेरे फोन उठा नहीं रहे मैं दुबारा उनसे फोन करूँगा और उनकी वर्जन बिलूँगा और साथ में ये भी पूछुँगा कि वो लड़का कहा है है, आसल में हमें अपनी रिपोर्ट में लिखना है, मुझे अपनी रिपोर्ट मैंने अभी रोक रखये जो मैंने पूरी लिखर किरी इसी वज़य से, क्योंकि पुलीस का वर्जन नहीघ पूलिस का व आखों में जलन ओले लग जाए और और ये पत्थर उनके उपर आराम से फैंक सके इसी वजह से इतने पचास के आसपास किसानों के सरों में चोट आई है दिली पुलिस ने पर बैक अप दिया है यह पूरा फासिस्ट मोडल है आप इसको आप समझे तो ठीक है अभी जो और इ लेक्रओंग के यह कुछ